हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल Technical Pravachan में। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं आप लोग बिल्कुल अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे होंगे और पूरे जी जान के साथ लगे होंगे, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे B R O driver engine static का जो है कि एग्ज़ाम आ चुका है और चार दिसंबर को उसका एग्ज़ाम होने वाला है फ्रेंड्स, ठीक है। तो उसके लिए आप लोग बिल्कुल प्रिपरेशन करते रहिए अपने स्तर से। बाकी फ्रेंड्स मैंने सोचा आप लोगों को जो रिलेटेड क्वेश्चंस हैं कम से कम जो है दोस्तों एग्ज़ाम से पहले आठ दस वीडियोज़ आपको जो है कि जो भी क्वेश्चन है या आप लोग जानते हो या ना जानते हो, हम लोग फटाफट उस पर जो है कि मैंने सोचा आप लोगों को डिस्कशन करा दूँ, जिससे आप लोगों के डाउट्स भी क्लियर हो जाएंगे और आपको रिवीजन जैसा भी हो जाएगा। और जो हमारे कमज़ोर कैंडिडेट्स होंगे उनके लिए बहुत सारी हेल्प मिलने वाली है इस video से। तो फ्रेंड्स ये वीडियो बहुत ही लंबा होने वाला है, तो मैं आशा करूंगा कि आप लोग बिल्कुल गंभीरता से वीडियो को लेंगे और बहुत कुछ समझने का मौका मिलेगा। पूरा डिस्कशन करते हुए हम लोग चलेंगे और कोई भी क्वेश्चन पढ़ेंगे दोस्तों हम लोग तो इससे रिलेटेड दो तीन क्वेश्चन या चार क्वेश्चन बन सकते हैं जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, उसी पर हम लोग चर्चा करेंगे। बाकी हम लोग फटाफट आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो फ्रेंड्स मैंने सोचा <clears throat> आप लोगों के सामने ये सब बहुत ज़रूरी है डिस्कशन करना, और काफ़ी कुछ मेरे जो कैंडिडेट्स ग्रुप से जुड़े हुए हैं, जिसका मैंने आप लोगों को जिक्र किया था कि मेरे पास नोट्स, क्वेश्चन के pdf और चेकिंग फॉल्ट वगैरह के जो भी सारे जितने हो सकते हैं pdf मेरे पास अवेलेबल हैं। तो बिल्कुल जो है उसके लिए कैंडिडेट्स को दोस्तों नोट्स प्रिपरेसिंग प्रिपेयरिंग चार्ज जो है कम से कम जो है दोस्तों यहाँ पे सौ रुपये पे करना पड़ेगा, क्योंकि फ्रेंड्स काफ़ी मेहनत लगता है प्रिपेयर करने में, ठीक है। बाकी आप लोग जो लोग सक्षम नहीं हैं पैसे दे पाने में, कोई बात नहीं, यहाँ पे फ्रेंड्स मैं उनके लिए लेकर के आ ही रहा हूँ क्वेश्चन और समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, उनको भी काफ़ी कुछ हेल्प मिलने वाला है, ठीक है। तो हम लोग समय ज़्यादा नहीं लेंगे, सीधे चलेंगे अपने वीडियो पे, ठीक है। और ये फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ कि ये जो वीडियोज़ हैं ये जो भी एमएमबी के कैंडिडेट हों या फिर मैकेनिक डीजल के कैंडिडेट हों जिनके एग्ज़ाम नहीं भी हैं, या फिर ट्रैक्टर मैकेनिक के कैंडिडेट हैं, या फिर गवर्नमेंट जॉब की ऑटोमोबाइल से रिलेटेड तैयारी कर रहे हैं, सबके लिए ये वीडियो मोस्ट इम्पॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, स्प्रिंग का आकार सिलेंडर के किस पे निर्भर करता है? तो दोस्तों ये जो है दोस्तों जो है कि ये ब्रेक से रिलेटेड है, तो हम लोग थोड़ा आगे बढ़ेंगे लेकिन इसका आंसर देख लेते हैं, व्यास पे निर्भर करता है। बाकी यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक इंजन पर तेल संप कहाँ फिट होता है? तो दोस्तों मैंने आप लोगों को बताया था कि इंजन के तीन पार्ट होते हैं, ठीक है। Cylinder head, जैसे सर, मन, मानव शरीर के तीन भाग होते हैं, एक सर होता है, बीच का धड़ होता है और नीचे का हिस्सा जो पैर वाला होता है। वैसे ही दोस्तों इंजन का जो हिस्सा है, एक हेड होता है, दूसरा दोस्तों सिलेंडर ब्लॉक होता है और तीसरा सबसे नीचे वाला हिस्सा दोस्तों oil sump होता है, जो कि क्रैंक केस के जो है कि जस्ट नीचे बना होता है। यानी जो दोस्तों oil sump के और सिलेंडर oil sump और जो है दोस्तों क्रैंक शाफ्ट के बीच में जो क्रैंक केस का हिस्सा होता है, यानी क्रैंक केस के नीचे जो है हमारा oil sump फिट होता है। तो ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। बाकी हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे देखेंगे रोलिंग डायफ्राम सिलेंडर में प्रयुक्त स्ट्रोक की परास कितनी होती है। तो ये दोस्तों मेजरमेंट से रिलेटेड है, तो इसको हम लोग फटाक से देख लेंगे, 50 से 80 एम एम, ठीक है। तो ये वेरी करता रहता है, तो इसमें हम लोगों को ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, जो बेसिक चीज़ें हैं उस पर हम लोग ज़्यादा डिस्कशन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर पे ऊपर है, देखेंगे हम लोग। ड्वी एक्टिंग सिलेंडर का भाग क्या है, तो दोस्तों piston है, पोर्ट कनेक्शन है, और यहाँ पे जो है दोस्तों कापर छड़ की गाइड बता रहा है, कापर राड गाइड बता रहा है। तो ये दोस्तों डबल एक्टिंग सिलेंडर का भाग है। और दोस्तों जो हमारी अपोज्ड सिलेंडर होती है जिसमें piston ऊपर और नीचे दोनों तरफ होता है, उसको हम डबल एक्टिंग सिलेंडर भी बोलते हैं, ठीक है। बाकी दोस्तों यहाँ पे हम लोग आगे बढ़ेंगे। Cylinder head निम्न में से किसके बने होते हैं, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि Cylinder head जो है अधिकतर जो फोर स्ट्रोक इंजन होते हैं, फोर सिलेंडर या हैवी इंजन होते हैं, वो कास्ट आयरन के बने होते हैं। लेकिन कहीं कहीं पे दोस्तों जो है कि एल्युमिनियम एलॉय के भी जो एल्युमिनियम के भी जो है कि Cylinder head बने होते हैं। तो यहाँ पे मैक्सिमम आपको कास्ट आयरन दिखेगा और एल्युमिनियम के भी बने होते हैं। तो यहाँ पे कास्ट आयरन और एल्युमिनियम बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्त जो है दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं आगे की तरफ, तो यहाँ पे चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सिलेंडर के आंतरिक व्यास को हम क्या कहते हैं, तो जो है दोस्तों सिलेंडर जैसे हमारा ऐसे बना हुआ है, ठीक है, ये सिलेंडर है, यहाँ से हमारी कनेक्टिंग रॉड और piston लगी होती है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स जो ये वाला पोर्शन है, ये वाला जो पोर्शन है, ये अंदर के भाग को हम क्या कहते हैं, तो ये है दोस्तों जिसमें piston हमारा मूवमेंट करता है, सॉरी बहुत ज़्यादा हो गया, जिसमें हमारा piston जो है दोस्तों अप एंड डाउन मूवमेंट करता है। इस हिस्से को हम अंदर के हिस्से को क्या कहते हैं, सिलेंडर बोर कहते हैं, ठीक है। तो हम तो जो है दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, यहाँ पे देखेंगे Cylinder head किसका बना होता है। तो यहाँ पे हम लोग देखे थे कास्ट आयरन और एल्युमिनियम एलॉय का या एल्युमिनियम का, तो हम लोग देख चुके हैं, ठीक है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग बढ़ेंगे। इसमें दोस्तों वही क्वेश्चन रखे गए हैं जो आपके काम लायक हैं, इसीलिए जो है कुछ क्वेश्चन जो है सीरियल चला गया है तो उससे घबराना नहीं है। बाकी फ्रेंड्स हम लोग देखेंगे इंजन सिलेंडर की फिनिशिंग के लिए कौन सा टूल यूज होता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि सिलेंडर जब हमारा जो है कि अंदर से रफ़ हो जाता है, थोड़ा सा उसमें स्क्रैचेस आ जाते हैं, तो उसके लिए है दोस्तों उसकी बोरिंग की जाती है, ठीक है। और बोरिंग में जो है दोस्तों एक होनिंग स्टिक होता है, ठीक है, वो जो है दोस्तों मतलब कि इस टाइप का बना होता है, एक तरह से टी टाइप का बना होता है और उसमें दो स्टिक और निकले होते हैं। वो है दोस्तों जो है कि लगभग लगभग जो है दोस्तों 50-60 डिग्री जो है मूव कर करके मूव कर करके सर्कुलर मोशन में वो क्या करता है, होनिंग करते रहता है ऊपर नीचे, ठीक है। तो ये दोस्तों होनिंग जो है कि एक प्रोसेस है, सिलेंडर बोरिंग के जब होता है तो उसी में होनिंग स्टिक के द्वारा जो है होनिंग किया जाता है फाइनल फिनिशिंग के लिए। तो ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है। बाकी हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, किसी डीजल इंजन का सिलेंडर ब्लॉक बना होता है किसका? तो सिलेंडर ब्लॉक जो है दोस्तों कास्ट आयरन का बना होता है, आप लोग ध्यान रखेंगे, ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे फटाफट, सिलेंडर हेड में नट कसाई करते समय कसावट किसके द्वारा मापी जाती है? तो दोस्तों टार्क रिंच में प्रयुक्त टार्क के द्वारा मापी जाती है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि सिलेंडर हेड एक तरह का बहुत ही क्रिटिकल जो है कि इंजन का कंपोनेंट है और उसकी अगर प्रॉपर अच्छे से टाइटनिंग नहीं की जाएगी तो पावर स्ट्रोक में जो है दोस्तों वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फोर्स पड़ता है और हमारा सिलेंडर में जब पिस्टन टीडीसी की तरफ मूव करता है कंप्रेशन स्ट्रोक में तो काफ़ी कंप्रेशन प्रेशर भी बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो उस केस में क्या है कि लीकेज ना होने पाए तो प्रॉपर जो है कि टाइटनिंग होनी चाहिए और एक निश्चित टार्क तक ही होनी चाहिए। तो हम टार्क रिंच के द्वारा जो है कि दोस्तों दो से तीन स्टेप में जो है कि सिलेंडर को, अ, सिलेंडर हेड को टाइट करते हैं, ठीक है। और ये माप कितना होता है दोस्तों, अलग-अलग सिलेंडरों में अलग-अलग वेरी करता है, ठीक है। न्यूटन मीटर में टार्क का माप हम लेते हैं। तो दोस्तों जैसे मान के चलिए एक नॉर्मल, अ, जो है कि सिलेंडर हेड का टार्क हम जो है कि 9 से 12 न्यूटन मीटर का दे सकते हैं, ठीक है। बाकी हम लोग जो है दोस्तों आगे देखेंगे, यहाँ पे आ, सिलेंडर किस धातु के बने होते हैं? तो दोस्तों यहाँ पे सिलेंडर जो है कि ढलवा लोहा कास्ट आयरन के बने होते हैं, ठीक है। एक ही क्वेश्चन बार बार रिपीटेड है। बाकी हम लोग जो है दोस्तों आगे देखेंगे, इंजन में सिलेंडर हेड ढलवा लोहे के अतिरिक्त किस धातु का बना होता है? तो फ्रेंड्स सिलेंडर जो है कि हेड यहाँ पे फिर से वही क्वेश्चन है, एल्युमिनियम और कास्ट आयरन का बना होता है। तो यहाँ पे बार बार आपको जो है कि ऐसे क्वेश्चन घुमा के पूछे जा सकते हैं, तो आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना है। बाकी हम लोग जो है दोस्तों फटाफट देखेंगे, अभी क्वेश्चन की सीरीज काफ़ी लंबी है इस वीडियो में। सिलेंडर हेड इंजन के ब्लॉक मध्य से कौन सा भाग होता है? तो दोस्तों सिलेंडर हेड गैस्किट होता है। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि सिलेंडर हेड गैस्किट जो होती है वो काफ़ी अच्छे मटेरियल की बनी होती है, एस्बेस्टास और कॉपर की भी होती है या फिर एस्बेस्टास स्टील एलॉय की होती है। और जो सिलेंडर ब्लॉक के जो मतलब कि गोल सर्किल होते हैं, लाइनिंग होती है, वहाँ पे जो है दोस्तों अगर स्टील एलॉय का भी गैस्केट होगा तो उसके लाइनिंग के किनारे किनारे कॉपर की कोटिंग ज़रूर रहती है, ठीक है, क्योंकि कॉपर जो है दोस्तों हीट का अच्छा जो है कि सुचालक है, ठीक है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे यहाँ पे फ्रेंड्स, इनमें कौन सा इंजन का भाग है? तो दोस्तों सिलेंडर, पिस्टन, फ्लाईव्हील, ये जो है दोस्तों सभी जो है कि इंजन के भाग हैं, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा परेशान नहीं होना है। बाकी हम लोग जो है दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इंजन सिलेंडर के आंतरिक भाग पर रीजेज को हटाने के लिए कौन सी विधि होती है? तो सिलेंडर होनिंग जैसा कि हम लोगों ने देखा था बिल्कुल वही होगा। बाकी फ्रेंड्स हम लोग आ जाते हैं इधर क्वेश्चन संख्या 22 पे। किसी सिलेंडर में धारियाँ पड़ गई हैं तो उन्हें दूर किससे किया जाता है? तो दोस्तों वही प्रोसेस है होनिंग की, ठीक है। जो रफ या रेसे बन जाते हैं या रिजेस बन जाते हैं उनको दूर करने के लिए हम सिलेंडर बोरिंग करने के बाद उसमें जो है होनिंग स्टिक के द्वारा होनिंग कर देते हैं, ठीक है। बाकी फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन में हम चलेंगे, इंजन में सिलेंडर लाइनर प्रयुक्त होता है। तो दोस्तों सिलेंडर के घिसावट को कम करने के लिए हम यहाँ पे सिलेंडर लाइनर का यूज डाल देते हैं, क्योंकि दोस्तों जब हमारा पिस्टन मूवमेंट करेगा तो जो पिस्टन जो है दोस्तों फोर्स के गर्मी की वजह से थोड़ा सा फैलता है तो सिलेंडर को घिस के चलता है। तो अगर यहाँ पे लाइनर का यूज नहीं होगा तो हमारा सिलेंडर घिस जाएगा, जिसके वजह से वो काफ़ी महँगा पार्ट है और एक बार घिस गया दोस्तों तो पूरा रिप्लेस ही करना पड़ेगा सिलेंडर ब्लॉक। इसलिए हम लोग यहाँ पे सिलेंडर लाइनर का यूज करते हैं कि घिसे तो सिलेंडर लाइनर घिसे, उसके बाद हम सिलेंडर लाइनर को बदल देते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे सिलेंडर लाइनर किसको कहते हैं। तो सिलेंडर के अंदर खोखली जो पाइप होती है, नली होती है, उसको कहते हैं, ठीक है दोस्तों। ये वेट टाइप की और ड्राई टाइप की दो अलग अलग प्रकार की होती है, हो सकता है आगे आपको मिल जाए, ठीक है। बाकी यहाँ पे फ्रेंड्स हम लोग ये भी क्वेश्चन देख लेते हैं, सिलेंडर बोर किससे मापा जा सकता है, ठीक है। तो सिलेंडर बोर जो है दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इन साइड माइक्रोमीटर के द्वारा मापा जा सकता है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ कि सिलेंडर ब्रो बोर के जो है कि माप लेने के ये हैं कि हम माइक्रोमीटर से माप लेते हैं, उसके द्वारा अदर गेजेस की सहायता से जो है कि माप माप के रीडिंग निकाल लेते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे देखेंगे निम्नलिखित में से किसके संपर्क में पानी नहीं रहता है। तो दोस्तों यहाँ पे जैसा कि हम लोग जानते हैं कि वेट लाइनर के संपर्क में पानी होता है, ड्राई लाइनर के संपर्क में पानी नहीं होता है, ठीक है। तो दोस्तों आगे बढ़ेंगे हम लोग, यहाँ पे देखेंगे निम्नलिखित में किसमें जंग नहीं लगती है। तो दोस्तों हम लोग जानते हैं कि जहाँ पे पानी का मतलब संपर्क रहेगा फ्रेंड्स, वहाँ पे जो है दोस्तों जंग लगने की संभावना सबसे ज़्यादा रहती है। और जो ड्राई टाइप के लाइनर होते हैं वहाँ पे नहीं होती है। तो हम लोग जानते हैं कि ड्राई लाइनर में जंग लगने की संभावना नहीं रहती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित में से किसका बाहरी सतह फिनिश किया रहता है। तो दोस्तों ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बार बार पूछा जाता है और आ भी सकता है। तो ड्राई लाइनर की जो बाहरी सरफेस होती है वो फिनिशिंग की हुई होती है, ध्यान रखना है, ठीक है। जो हमारा ड्राई लाइनर है उसकी बाहरी सरफेस को हम फिनिशिंग किया हुआ रहता है, ठीक है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, Cylinder और piston की दीवारों के बीच कुछ जगह छोड़ दी जाती है, क्यों? क्योंकि दोस्तों यहाँ पे हम बताए थे आपको अभी कि पावर स्ट्रोक में जो हीट हमारी जनरेट होती है उष्मा के कारण piston जो है कि थोड़ा सा फैलता है और वो फैल करके piston जो है कि बिल्कुल उसी में जाम ना हो जाए, सीज ना होने पाए, इसके कारण थोड़ा सा जो है कि दोस्तों डिफरेंस छोड़ दिया जाता है। उसके बीच एक और कारण है दोस्तों, टेक्निकली देख सकते हैं आप लोग, तो जो हमारा जो ए, लुब्रिकेशन का जो फिल्म बनता है, तो अगर बीच में थोड़ा सा गैप रहेगा तभी तो लुब्रिकेशन का फिल्म बन पाएगा, नहीं तो दोस्तों उसके लिए जगह ही नहीं बचेगी। तो यहाँ पे लुब्रिकेशन का फिल्म भी बन क्रिएट हो पाए जिससे कि घर्षण कम से कम हो और जो है दोस्तों piston हमारा सीज ना होने पाए, जाम ना होने पाए, इसके वजह से भी थोड़ा सा जो है कि प्ले दे दिया जाता है, ठीक है। बाकी जो है दोस्तों हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Cylinder लाइनर प्रयोग होता है किसके लिए? दोस्तों यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं घिसते Cylinder की रिपेयरिंग के लिए, ठीक है, या उसको घिसने से बचाने के लिए, जो भी कह सकते हैं। बाकी दोस्तों हम लोग आगे देखेंगे, एल्युमिनियम Cylinder के ब्लॉक में आवश्यक होता है। तो यहाँ पे दोस्तों ये ढलवा लोहा का लाइनर, तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि अगर Cylinder ब्लॉक एल्युमिनियम का बना है, वैसे तो ये काफ़ी हल्के इंजनों में बना होता है और जो भी डीजल के इंजन होते हैं दोस्तों वो हैवी कंपोनेंट्स यूज होते हैं उसमें और काफ़ी रफ टफ डीजल इंजन को माना जाता है। तो उसमें दोस्तों जो है कि आपके Cylinder ब्लॉक जो है कि मैक्सिमम कास्ट आयरन के ही दिखेंगे, लेकिन अगर जो है कि एल्युमिनियम का Cylinder हेड दिया हुआ है तो वहाँ पे जो है दोस्तों आपको ढलवा लोहे का जो है कि कास्ट आयरन का लाइनर लगाना ही पड़ेगा, अन्यथा दोस्तों जो है कि एल्युमिनियम का लाइनर फट सकता है या बहुत जल्दी जो है कि घिस जा सकता है, ठीक है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखेंगे हम लोग Cylinder, Cylinder मुख्यतः किस धातु के बने होते हैं, तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे वही चीज़ें हैं कास्ट आयरन के, ठीक है। हम लोग आगे बढ़ेंगे फटाफट। एक बहु Cylinder डीजल इंजन में निकटता सिलेंडरों पर Cylinder संपीड़न परीक्षण अति निम्न है। ये दोस्तों जो है कि काफ़ी लंबा चौड़ा क्वेश्चन है, इसको हम लोग ऐसे देख लेते हैं। सिलेंडरों के बीच सिर्फ गैस्केट निघर्षित। बाकी हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है, जो हमारे काम लायक है। टीडीसी से बीडीसी के बीच की दूरी जो है दोस्तों क्या होती है, 180 अंश होती है। और दोस्तों ये टीडीसी के बीडीसी के बीच 180 अंश का मतलब ये है कि हमारा जो Cylinder होता है उसमें जो है दोस्तों piston जो है हमारा ये हो गया टीडीसी, ये हो गया बीडीसी, ऐसी दिशा में मूवमेंट करता है और piston के 180 डिग्री मूवमेंट को हम piston का एक स्ट्रोक बोलते हैं, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। तो बाकी दो है जो है दोस्तों हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। अंडाकार घिसावट यानी कि ओवल, ओवल जो हमारी घिसावट होती है, ठीक है, वहाँ पे जो है दोस्तों Cylinder किस ओर अधिक घिसता है, तो ये काफ़ी जो है कि इम्पोर्टेंट है। तो अंडाकार जो ओप, ओ, ओवल जो है कि घिसावट होती है उसमें हमारा सिलेंडर जो है दाएँ से बाएँ तरफ घिसता है। और फ्रेंड्स टेपर घिसावट जो होती है वो गिलास जो होता है ऊपर चौड़ा और नीचे की तरफ संकरा हो जाता है, तो वैसा जो है दोस्तों ऊपर से नीचे की तरफ जो है कि टेपर घिसावट होती है। ठीक है, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। काफ़ी लंबा सीरीज है दोस्तों, लेकिन अब क्या किया जाए, लोगों की डिमांड थी। तो फ्रेंड्स हम लोग और देखते हैं फटाफट। सिलेंडर की दीवारों और पिस्टन के बीच कुछ दूरी रखी जाती है, इसका क्या कारण है? तो दोस्तों गर्म होने पे जाम ना हो जाए, जैसा कि हम लोग देखे थे। बाकी हम लोग फटाफट देखते चलेंगे क्वेश्चन को। मल्टी Cylinder इंजन में प्रयोग होते हैं क्या एक से अधिक इंजन? ठीक है, एक से अधिक सिलेंडर मल्टी Cylinder इंजन में, इंजन में। तो यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन बिल्कुल सही है। ठीक है, बाकी नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मल्टी सिलेंडर कंप्रेसर में पिस्टनों की संख्या कितनी होती है। तो दोस्तों मल्टी सिलेंडर है तो दो से अधिक हो सकती है। ठीक है, और बाकी यहाँ पे दो या दो से अधिक तो हो ही सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे मल्टी सिलेंडर इंजन में निम्नलिखित में कौन सी व्यवस्था अधिक सरल समझी जाती है। तो दोस्तों मल्टी सिलेंडर इंजन अगर है इस टाइप के, तो जाहिर सी बात है कि इनके जो है कि सिलेंडर जो है कि इनलाइन टाइप के होंगे, तो ये जो है जो है दोस्तों सरल होगी। इसमें क्रैंक शाफ्ट ऐसे लगा देंगे तो बिल्कुल इंजन जो है कि हमारा इस शेप में आ जाएगा। ठीक है, तो इससे क्या है कि ये इनलाइन विधि क्या है, सरल विधि है। ठीक है, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे देखेंगे आठ से सोलह सिलेंडर वाले इंजन के लिए किस प्रकार की सिलेंडर व्यवस्था। तो यहाँ पे दोस्तों आठ से सोलह वाली जो है कि सिलेंडर वाले इंजन के लिए जो है कि यहाँ पे दिखा रहा है कि वी टाइप का इंजन, एक तरह से ये भी सही है दोस्तों। ठीक है, और यहाँ पे रेडियल भी हो सकता है, देखा जाए आंसर में क्या है। तो दोस्तों यहाँ पे दिखा रहा है, पढ़ लेंगे हम लोग। इंजन में वी के रूप में सिलेंडरों की दो लाइनिंग सेट की जाती है। इंजन में आठ से अधिक सिलेंडर हो तो पर्याप्त सुदृढ़ बनाव इनलाइन व्यवस्था करना मुश्किल होता है। तो ठीक है दोस्तों, यानी कि आठ सिलेंडर के लिए जो है दोस्तों मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे वी टाइप के सिस्टम की व्यवस्था होती है। और ये है दोस्तों, ये ऐसे करके चार सिलेंडर इधर हो जाते हैं और चार सिलेंडर इधर हो जाते हैं, और यहाँ पे बीच में सेंटर में क्रैंक शाफ्ट रहती है दोस्तों। ठीक है, बाकी पिस्टन मूवमेंट होते रहते हैं, ऐसा एंगल फिट किया जाता है कि एक ही क्रैंक शाफ्ट से काम चल जाता है। ठीक है, तो वी वी टाइप का ठीक है इंजन। बाकी फ्रेंड्स दो, जो है दोस्तों इकतालीस नंबर देखेंगे, एक छः सिलेंडर वाले कार इंजन में क्रमागत क्रैंक थ्रो के बीच का एंगल कितना होता है। तो दोस्तों छः सिलेंडर का कार इंजन है, उसमें क्रैंक थ्रो के बीच का कोण यहाँ पे 120 डिग्री दिखाया हुआ है, देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे भी।
ये यहाँ पे दिखा रखा है 120 20 डिग्री का एंगल, तो आप लोग देख सकते हैं आसानी से। बाकी गैस फैल फैलने पर पिस्टन किधर चलता है, तो हमारा जाहिर सी बात है कि अगर जैसे विस्फोट हुआ तो हमारा जो है कि मोमेंट पिस्टन का जो है कि नीचे की तरफ होगा, यानी कि ऊपर से नीचे की तरफ, टीडीसी से बीडीसी की तरफ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स, सिलेंडर में ऊपरी सीमा तथा निचली सीमा क्या कहलाती है? तो ऊपरी सीमा को हम जो है दोस्तों टीडीसी बोलते हैं और निचली सीमा को हम क्या बोलते हैं, बीडीसी बोलते हैं, ठीक है। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है दोस्तों, ऊष्मा इंजन वह इंजन है जिसमें वह ताप द्वारा गैसों को फैला के प्राप्त की जाती है, ठीक है। तो वह क्या होती है, शक्ति, ठीक है। जो है दोस्तों शक्ति क्या कैसे प्राप्त की जाती है, हीट के द्वारा गैसों को जो है कि फैला करके प्राप्त की जाती है, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, आठ सिलेंडर इनलाइन इंजन के लिए थ्रो कितने डिग्री पर फिट होती है? तो ये दोस्तों एक फार, वो फार्मूले होते हैं, वह उस हिसाब से हम निकालते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों नब्बे डिग्री निकल के आया, ठीक है। बाकी छः डिग्री के लिए, छः सिलेंडर के लिए 120 डिग्री निकल के आया था, तो ध्यान रखिएगा आप लोग। बाकी हम लोग नेक्स्ट देखेंगे, ठीक है, किस प्रकार के कंबशन चैम्बर में कॉन्केव हेड पिस्टन, तो यहाँ पे दोस्तों डीजल इंजन जो होता है उसमें कॉन्केव या कन्वेक्स टाइप का यूज करते हैं। उसमें जो है दोस्तों एक स्विर्ल चैम्बर बना होता है टर्बुलेंस प्राप्त करने के लिए। जैसे ये हमारा पिस्टन का हेड है तो उसमें उठा हुआ भाग स्विर्ल चैम्बर होता है, उसके किनारे किनारे पे गड्ढे होते हैं जिसमें एयर जो है कि तेज़ी से मूवमेंट कर सके और जल्दी से जो है कि फ्यूल को घोल सके, ठीक है दोस्तों, जिससे कि हमें पावर स्ट्रोक में जो है कि अच्छा जो है कि पावर प्राप्त हो सके, ठीक है। बाकी हम लोग जो है यहाँ पे आगे देखेंगे फटाफट। तो फ्रेंड्स यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, एकल एक्टिंग सिलेंडर में पिस्टन का ब्रेकिंग सिस्टम का वापसी मोमेंट निर्भर करता है कैसा? तो जो है दोस्तों बाह्य बल या स्प्रिंग बल, ठीक है, तो ये याद रखना है ऐसे ही। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलेंगे, ठीक है, जो चीज़ें बिल्कुल आसानी से दिमाग में ना जाए उनका आंसर याद रख लेना है, ठीक है। कास्ट स्टील पिस्टन के एलाय में कौन सी मिश्रित धातु होती है? तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, कास्ट स्टील पिस्टन में जो है कि कॉपर मिला होता है, ठीक है। बाकी हम लोग चलेंगे आगे फटाफट। गजन पिन का उपयोग देखेंगे हम लोग, गजन पिन का क्या उपयोग है? तो ये दोस्तों पिस्टन और कनेक्टिंग रॉड को सर्कलिप पिन के द्वारा जो है कि जोड़ता है, जो कि पिस्टन बॉक्स में फिट होता है गजन पिन, ध्यान रखना है आप लोगों को, ठीक है। गजन पिन को हम रिस्ट पिन भी बोलते हैं या पिस्टन पिन भी बोलते हैं, ये भी ध्यान रखना है। बाकी यहाँ पे नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, पिस्टन के तल यानी बॉटम की रिंग को निम्नलिखित नाम से जानते हैं, तो ऑयल स्क्रैपर रिंग या ऑयल रिंग के नाम से जानते हैं, इसको ऑयल साइड रिंग भी बोल सकते हैं।
बाकी दो जो है दोस्तों हम लोग आगे देखेंगे स्टीम piston में कौन सी पैकिंग प्रयोग करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे कास्ट आयरन की पैकिंग यूज होती है। बाकी नेक्स्ट हम लोग देखेंगे piston हेड किसके लिए गुणकार है, तो to help proper mixing of air fuel mixture. तो वो मैंने जो स्विर्ल चेम्बर की बात की थी आपको टर्बुलेंस प्राप्त करने के लिए, तो एयर फ्यूल के मिक्सचर को जो है कि काफ़ी वो तेज़ी से मिला सके, ठीक है। बाकी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं जल्दी जल्दी एल्युमिनियम piston के अलावा में कौन सी मिश्रित धातु होती है। तो दोस्तों यहाँ पे का, कापर होती है। एक मिनट देखते हैं, एल्युमिनियम piston के अलावा में मिश्रित धातु कौन सी, एल्युमिनियम, टीन, कापर। तो दोस्तों जब एलाई की बात आई है तो लगभग सभी होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे उपयोग सभी जो है कि क्वेश्चन बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, piston रिंगों में सबसे ऊपर वाले रिंग को क्या कहा जाता है? तो कंप्रेशन, नीचे वाले को जो है कि आयल रिंग कहा जाता है। और फ्रेंड्स एक piston में लगभग तीन रिंगें लगती हैं, दो कंप्रेशन लगती हैं और एक आयल रिंग लगता है। कंप्रेशन रिंगें हमेशा ऊपर रखी जाती हैं, आयल रिंग को हमेशा नीचे रखा जाता है, ठीक है दोस्तों। बाकी हम लोग नेक्स्ट देखेंगे, हम लोग ये भी जानते हैं कि कंप्रेशन रिंग, रिंग के लीक होने की वजह से जो है दोस्तों हमारा क्या होता है, पावर स्ट्रोक भी अच्छे से प्राप्त नहीं होगा और जो है दोस्तों आ, ये अपना आयल भी जो है कि बर्न होने लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे जो है दोस्तों इंजन में piston के अधिकतम ऊपर और नीचे की स्थिति टीडीसी बीडीसी आप लोग जानते ही हैं, इसको ज़्यादा डिस्क्राइब करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी हम लोग आगे देखेंगे piston अपने स्ट्रोक में Cylinder के अंदर जिस चरम बिंदु तो ऊपर के टॉप बिंदु को हम लोग टीडीसी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे अब जिस नीचे के चरम बिंदु को हम बीडीसी बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे piston डिस्प्ले डिस्प्लेसमेंट के लिए क्या सही है, हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। तो ये है दोस्तों फार्मूला, ये आपको एग्जाम में नहीं पूछे जाने वाला है तो इतना ध्यान नहीं देना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे piston के टीडीसी पर पहुँचने के बाद piston के ऊपर बचे स्थान के आयतन को क्या कहते हैं? तो दोस्तों ये क्लियरेंस वॉल्यूम होता है। और क्लियरेंस वॉल्यूम वो चीज़ होता है दोस्तों जहाँ पे कंप्रेशन स्ट्रोक एंड पूरा होने के बाद जो हमारी कंप्रेस गैसें हैं वो कंबस्टन चैम्बर से नीचे जा कर के जो थोड़ा सा क्लियरेंस वॉल्यूम होता है उसमें जाके बैठ जाती हैं और जैसे ही उसमें डीजल इंजेक्ट होता है तुरंत फ्यूल हमारा बर्न हो जाता है और पावर स्ट्रोक हमें प्राप्त हो जाता है, ठीक है। बाकी यहाँ पे हम लोग कंप्रेशन रेशियो में भी क्लियरेंस वॉल्यूम का अपना अलग ही वैल्यू है, जो कंप्रेशन रेशियो में हमारा छः संबंध एक अनुपात दिया जाता है तो वो एक जो होता है वो क्लियरेंस वॉल्यूम होता है, ठीक है। बाकी यहाँ पे फ्रेंड्स हम लोग देखेंगे piston के, देखते हैं फ्रेंड्स piston के टीडीसी से, सॉरी piston के टीडीसी से बीडीसी के बीच के चूषित गैस का आयतन क्या कहलाता है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे चूषित गैस का मतलब ये है कि जो खींचा गया गैस है piston के टीडीसी से बीडीसी के बीच की, वो जो है दोस्तों स्वेप्ट वॉल्यूम कहलाता है। क्या कहलाता है दोस्तों? स्वेप्ट वॉल्यूम कहलाता है। बाकी हम लोग नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों फटाफट।
piston का व्यास Cylinder के व्यास से होता है क्या? तो दोस्तों यहाँ पे piston का व्यास हमेशा Cylinder के व्यास से कम रहेगा तभी तो मूवमेंट करेगा Cylinder में, तो ये सोचने वाली बात है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे जो है दोस्तों piston रिंग के दोनों सिरों के बीच कुछ गैप होता है, उसे piston रिंग गैप कहते हैं। तब इसकी गैप की चौड़ाई कितनी होती है? तो ये दोस्तों मेजरमेंट वाले क्वेश्चन है, आपको याद रखना है, पॉइंट वन सेवन एट से point five five M M तक, ठीक है। बाकी जो है दोस्तों हम लोग आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से गजन पिन किसको कहते हैं? तो दोस्तों मैंने बताया था piston पिन, गजन पिन और रिस्ट पिन तीनों एक ही होती हैं। ये piston की जो बॉस होती है सेंटर में, piston के बीच में लगभग एक होल होता है आर पार, उसमें जो है दोस्तों फिट होती है। और सबसे बड़ी बात बता दें आपको कि गजन पिन जो है कि बिल्कुल piston के बीच सेंटर पे नहीं फिट होती है, क्योंकि piston के द्वारा जब piston पे जब पावर स्ट्रोक में फोर्स जनरेट होगा, फोर्स प्राप्त होगा, तो वहाँ पे एक्सप्लक्शन फोर्स जो आ, होता है उससे जो है दोस्तों काफ़ी तगड़ा हैमरिंग जैसा प्रहार होता है, जिसके वजह से piston अगर पिन सेंटर पे रहेगी तो वो बीच से बिल्कुल टूट सकती है, इसलिए उसको थोड़ा सा दाहिने या बाएँ करते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, piston के लिए एल्युमिनियम एलॉय का कंपोजिशन क्या होता है? तो ये जो है दोस्तों मेजरमेंट वाले क्वेश्चन है, इसको आपको याद रखना है। एल्युमिनियम इक्यानवे परसेंट, टीन दो परसेंट और कॉपर सात परसेंट, ठीक है। बाकी हम लोग देखते हैं फटाफट आगे देख लेते हैं, piston रिंगों में सबसे ऊपर वाले रिंग को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों piston रिंगों में सबसे ऊपर वाले रिंग को कंप्रेशन रिंग कहा जाता है। बाकी हम लोग आगे देखेंगे piston के सबसे नीचे वाले भाग का क्या नाम है? तो piston स्कर्ट नाम है जो दोस्तों ध्यान रखना है। piston स्कर्ट में जो है दोस्तों यहाँ पे देखेंगे आई टाइप का या जो है कि सीधे जो है कि ऐसे करके क्रॉस किया होता है, वो इसलिए होता है कि piston जब हीट से जो है फैलेगा तो वो जो है कि piston को टेढ़ा ना कर सके, ठीक है। तो ये चीज़ें होती हैं। बाकी हम लोग नेक्स्ट देखेंगे, अच्छा एल स्क्रैप के लिए निम्नलिखित में से कौन सा piston रिंग उपयुक्त है? तो दोस्तों इनसाइड जो बेवल रिंग होती है वो सबसे उपयुक्त मानी जाती है, ध्यान रखना है। बाकी हम लोग नेक्स्ट देखेंगे Cylinder के piston की गति, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे ध्यान देने वाली है, Cylinder के piston के गति करने के अधिकतम उच्च बिंदु को क्या कहते हैं? तो दोस्तों हम टीडीसी कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। बैटरी डिस्चार्ज हो चुका है तो चार्ज भी कर लेते हैं। बाकी हम लोग जो है दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे फटाफट, एक मिनट फ्रेंड्स। चलिए तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट। यहाँ पे फ्रेंड्स देखेंगे विपरीत piston इंजन में कौन सा crankshaft होता है? तो दोस्तों यहाँ पे अपोज piston में जो है कि ऊपरी और निचला दोनों crankshaft होता है, यानी दोस्तों जो अपोज टाइप के piston इंजन होते हैं उसमें जो है दोस्तों दो क्रैंक शाफ्टों की यूज होती है और क्रैंक शाफ्टों के बीच में एक बेवल टाइप का गियर लगा देते हैं, जिसके वजह से दोनों का crankshaft जो है आसानी से जो है कि मूव कर सकें, ठीक है। बाकी नेक्स्ट हम लोग देखते हैं फटाफट। यहाँ पे फ्रेंड्स देखेंगे विपरीत पिस्टन इंजन में दहन अवस्था के दौरान गैस पिस्टनों के विरुद्ध कार्य करती है। तो दोस्तों यहाँ पे समान तथा विपरीत दिशा में कार्य करती है। जाहिर सी बात है पिस्टन जब एक दूसरे के भी अपोजिट रहते हैं तो ऐसा ही होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देख लेंगे दोस्तों पिस्टन में ताप डैम यानी हीट डैम का क्या कार्य है। तो दोस्तों पिस्टन को ठंडा रखना, तो जाहिर सी बात है पिस्टन को जो है दोस्तों यहाँ पे हीट डैम का कार्य है, पिस्टन को जो है कि दोस्तों ठंडा रखना होता है, यानी कि हीट के कारण वो फैल के अपना उनका जो डाया है वो बिगड़ ना जाए, इसलिए उनका यूज होता है। बाकी दोस्तों उसमें जो है कि <clears throat> आगे हम लोग चलेंगे देखेंगे फटाफट, ठीक है। काफ़ी लंबा वीडियोज़ हो चुका है, इतना लंबा लेना नहीं था मेरे को। चलिए देख लेते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे पिस्टन उच्च तापक्रम दबाव सहन करता है या अधिकतर निम्न का बना होता है। तो दोस्तों वही चीज़ें हैं, पिस्टन किसका बना होता है तो एल्युमिनियम एलॉय का, ठीक है। बाकी यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट देखेंगे फटाफट, पिस्टन पर स्लॉट क्यों कटे होते हैं। तो पिस्टन को हल्का और नीचे स्कर्ट अधिक गर्म ना हो पाए इसके लिए जो है कि उसमें स्लॉट कटे होते हैं, जैसा कि मैंने अभी ऊपर बताया। इसलिए आपको क्वेश्चन के साथ मैं डिस्कशन कर देता हूँ कि उससे रिलेट करके कोई भी क्वेश्चन आए तो बिल्कुल आप आसानी से समझ जाएँ, ठीक है फ्रेंड्स। बाकी यहाँ पे हम लोग चलेंगे, पिस्टन पर दो प्रकार के रिंग फिट होते हैं, वही चीज़ें हैं मैं आपको बता चुका हूँ, तो ज़्यादा डिस्कशन करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे निम्न में से कौन पिस्टन से संबंधित नहीं है, तो दोस्तों रिंग पिस्टन की होती है, कनेक्टिंग रॉड पिस्टन से कनेक्ट होता है, गजन पिन, क्रैंक शाफ्ट थोड़ा सा दूर रहता है, क्रैंक शाफ्ट और पिस्टन के बीच में कनेक्टिंग रॉड आ जाता है, तो दूरी ज़्यादा है तो ये संबंधित नहीं है, ठीक है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सर्किल के साथ लगी गजन पिन फ्लोटिंग के प्रकार की पहचान करें। तो दोस्तों सर्किल के साथ पिन जो होती है वो फुल फ्लोटिंग होती है, ठीक है। तो यहाँ पे सर्किल जिस गजन पिन में सर्कलिप लॉक का यूज होता है उसको ध्यान रखना है कि वो फुल फुल फ्लोटिंग टाइप का ही होगा, ठीक है। बाकी स्क्रू से थोड़ा सा कसे रहते हैं, वो जो है कि सेमी फ्लोटिंग होती है, एक फिक्स टाइप की होती है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि फुल फ्लोटिंग में जो है कि हमारे सर्कलिप लॉक लगी होती है, ठीक है। बाकी फ्रेंड्स हम लोग चलेंगे आगे देखेंगे फटाफट। बोर से अत्यधिक तेल को स्क्रैप करने के लिए ऑयल रिंगों का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो ये उसका मेजरमेंट का माप है 0.3 mm से 0.9 mm तक जो है कि ऑयल रिंग क्लियरेंस दिया जाता है, ठीक है। बाकी जो है दोस्तों हम लोग फटाफट देख लेते हैं ये क्वेश्चन। पिस्टन और सिलेंडर के बीच अच्छी सील सुनिश्चित करने के लिए पिस्टन के साथ निम्नलिखित में से किसे जोड़ा जाता है, तो पिस्टन रिंग को जोड़ा जाता है दोस्तों। बाकी हम लोग नेक्स्ट चलेंगे आगे देखेंगे।
एक ऑटोमोटिव इंजन में कंप्रेशन रिंगों की न्यूनतम संख्या कितनी होती है? तो मैंने आपको बताया था कि दो कंप्रेशन रिंग और एक ऑयल रिंग लगभग रहता है, ये कॉमन है। बाकी किसी किसी स्पेशल इंजनों में जो है कि अपवाद हो सकता है। प्रायः piston रिंगों की धातु क्या होती है दोस्तों? तो piston रिंगों की धातु दोस्तों वैसे देखा जाए तो बहुत ही एलॉय टाइप की होती है, लेकिन यहाँ पे कास्ट आयरन दिया हुआ है और ऑप्शन में अगर कास्ट आयरन आपको दिखता है तो बिल्कुल आंख बंद करके आंसर कर देना है, ठीक है, क्योंकि जो एग्जामिनर होते हैं वही मानते हैं, ठीक है, उसी आंसर को। piston का कौन सा पार्ट उच्च प्रेशर तापमान के अंतर्गत आता है? तो दोस्तों जो है कि piston का जो क्राउन है, यानी piston का जो सर है, ये वाला हिस्सा, तो ये दोस्तों जो है ना, ये वाला जो हिस्सा होता है, ये क्या होता है, सबसे ज़्यादा जो है दोस्तों हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर झेलता है, क्योंकि बार बार पावर स्ट्रोक में जो हमारा बार बार इग्निशन होगा, विस्फोट होगा, वो इसके क्राउन पे ही होता है, ठीक है। बाकी दोस्तों हम लोग आगे देखते हैं piston रिंगों का कार्य किसको कंट्रोल करना होता है। तो दोस्तों कंबशन प्रेशर को भी झेलना होता है, Cylinder द्वार की लुब्रिकेशन भी करना होता है ऑयल रिंग को, और ऑयल की खपत को भी मैनेज करना होता है, यानी कि उपरोक्त सभी, ठीक है। बाकी फ्रेंड्स यहाँ पे देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। गजन पिन का क्या कार्य होता है? तो दोस्तों गजन पिन का कार्य मैंने आपको बताया था, कनेक्टिंग रॉड के साथ piston को जोड़ना होता है, ठीक है। बाकी यहाँ पे हम लोग देखेंगे उथली गहराई वाले कंबशन चैम्बर में कैविटी होती है, piston के क्राउन में जो भी बना होता है गड्ढा, या फिर उस पर विशेष जो है कि एक टॉप का बिंदु दिया होता है स्विर्ल के लिए, तो ये सब क्या होता है उसके क्राउन पे ही होता है, ठीक है। बाकी यहाँ पे piston का भाग क्या नहीं है, तो दोस्तों आपको बताया गया था कि crankshaft दूर है, तो वो नहीं है। तो ये रहे क्वेश्चन दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो थोड़ा लंबा आया है लेकिन आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में, thank you.